होली का त्यौहार नज़दीक है और संगम नगरी praygraj की बात करें तो यहाँ होली के अलग ही रंग देखने को मिलते हैं। यहाँ सड़कों पर तीन दिनों तक लगातार रंग खेले जाने की परंपरा है। ऐसे में हर साल तमाम लोग होली के त्यौहार के बाद बीमार नजर आते हैं, लोगों को अलग-अलग तरीके की दिक्कतें होती हैं। तो इस बार होली के त्यौहार पर लोग किस तरीके से सतर्कता बरतें ताकि उनकी सेहत को कोई खतरा ना हो, हमारे साथ तमाम मेडिकल एक्सपर्ट्स हैं। हमारे साथ डॉक्टर प्रभात सिंह जी हैं जो कि, अ, praygraj के मोतीलाल मेडिकल, अ, कॉलेज में, अ, एसोसिएट प्रोफेसर हैं, न्यूरो, अ, स्पेशलिस्ट हैं। इसके साथ साथ डॉक्टर अनुभा श्रीवास्तव जी हैं, फिजिशियन हैं, डायबिटीज़ स्पेशलिस्ट हैं, और डॉक्टर आशुतोष गुप्ता हैं जो कि सांस से जुड़ी हुई जो बीमारियां हैं उसके स्पेशलिस्ट हैं। सबसे पहले डॉक्टर प्रभात जी आपसे जान लेते हैं कि होली पर लोगों को किस तरीके का एहतियात इस बार बरतना है ताकि वो त्यौहार अच्छे से मना सकें और त्यौहार के बाद उनको किसी तरीके की दिक्कत ना हो।
दर्शकों को होली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। मैं ये कहूँगा कि होली रंगों का त्यौहार है, खूब रंग खेलिए, खूब एंजॉय करिए, लेकिन अपनी सावधानी रखने के लिए ध्यान रखिए कि आप जो हर्बल रंगों को इस्तेमाल करिए। जब होली के रंग खेलने जाएं उससे पहले अपने जो है स्किन को, अ, मॉइस्चराइज करके या, अ, तेल लगा के, कोकोनट ऑयल या नॉर्मल जो घर पे सामान्य तेल होता है जो पुराने ज़माने से लगाते हैं पुराने समय से, उसका इस्तेमाल करें। और जब भी कोई दिक्कत हो तो अपने आसपास डॉक्टरों से मिलें, या तो सबसे पहला काम है रंग को सादे पानी से साफ़ कर लें।
अच्छा, एक और चीज़ देखने को मिलती है कि होली पर गुजिया और पापड़ तो लोग खूब खाते हैं, लेकिन साथ ही साथ ड्रिंक भी करते हैं। तमाम लोग ऐसे होते हैं जो भांग या दूसरी चीज़ों का नशा करते हैं, इस वजह से भी लोगों को दिक्कत होती है। तो जो लोग ड्रिंक करते हैं, शौकिया भले करते हों या भांग का नशा करते हों, उनके लिए किस तरीके की एडवाइस है?
मैं उन लोगों को यह सलाह देना चाहता हूँ, अपना नियंत्रित मात्रा में, अ, किसी नशे का सेवन करें। अगर नशा का इस्तेमाल किया है तो घर से बाहर ना निकले, ख़ास तौर पर ड्राइविंग ना करें, इससे आपकी जान के साथ साथ दूसरे की जान का भी खतरा है। ये ध्यान रखिए, आपके परिवार के लोग हैं और आपके आसपास के लोग हैं, दोनों की जान के आप जिम्मेदार हैं।
मतलब अगर ड्रिंक कर रहे हैं तो थोड़ा ही ड्रिंक करें ताकि उनको खुद को दिक्कत ना हो, और अगर वो बाहर निकलते हैं तो दूसरों को दिक्कत ना हो। अ, डॉक्टर अनुभा, आपसे जानना चाहेंगे, आप फिजिशियन हैं, ज़्यादातर प्रॉब्लम जो है वो, अ, इसी तरीके से लोगों को आती है जो है, तो क्या एहतियात बरतें लोग जो है?
आ, सबसे पहले तो सभी को होली की बहुत आ, सारी शुभकामनाएं। सेफ होली खेलें, वायलेंट बिहेवियर से बचें, नशे का प्रयोग ना करें तो बहुत ही अच्छा है। खुशी का त्यौहार है और अगर थोड़ा सा खुशी में अगर अल्कोहल या भांग का लेते हैं तो मॉडरेशन में, खान पान पे बिल्कुल नियंत्रित रखें, क्योंकि जैसे आपने कहा शुगर लेवल्स भी हमारे बहुत त्यौहार की वजह से खान पान में गड़बड़ हो जाते हैं और अगर बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो हॉस्पिटल की नौबत आ सकती है। तो सही मात्रा में लें, मीठा भी लें तो थोड़ा सा लें कि खुशी का त्यौहार है, पर उस उसके अलावा भोजन करें जो कि आपके और दवाई मिस ना करें। सबसे अनुरोध है कि शुगर की दवाई स्पेसिफिकली शुगर की, ब्लड प्रेशर की, थायराइड की, इन दवाओं को ना बंद मिस करें।
वैसे होली पर जो पकवान बनते हैं, या तो बहुत मीठे पकवान गुझिया वगैरह बनती है, लोग खाते हैं, या तो फिर बहुत ऑयली होता है, पापड़ हो गया, दूसरी चीज़ें हो गई। तो ऐसे में किस तरीके से जो है कि लोग त्योहार का मज़ा भी लें और साथ ही साथ उनकी सेहत पर भी कोई असर ना पड़े?
जी बिल्कुल, अ, सब कुछ खाइए पर थोड़ी मात्रा में लीजिए, स्वाद लीजिए उसका और अपना जो नॉर्मल खाना है वो ही पेट भरिए उससे। जो आप एक कचौड़ी खाएंगे या एक पूड़ी खाएंगे उसके साथ सब्जी आप सीजनल सब्जी भी बनवाएं और सलाद की मात्रा ज़्यादा रखें। तो एक प्रपोर्शन जो बैलेंस डाइट है उसको मिस ना करें। थोड़ी सी मेहनत लगेगी और आप मीठे का भी स्वाद ले सकते हैं। और हम तो यही कहेंगे थोड़ा घर में बनाएं। आप घर में बनाएंगे तो उसकी जो आपकी पौष्टिकता है खाने की, तेल जो आप यूज़ करेंगे, घी जो आप यूज़ करेंगे वो भी सही होगा और एक दो खाने में आप खा सकते हैं।
मतलब बाहर की चीज़ें खाने से थोड़ा परहेज करें।
ज़्यादा अच्छा।
लेकिन अभी देखा गया ना कि बहुत बड़ी संख्या में लोग डायबिटीज़ पेशेंट हैं, तो डायबिटीज़ पेशेंट को किस तरीके की एडवाइस है?
जी बिल्कुल। जी, आज सोसाइटी में अगर हम जाते हैं हर दस में से एक को शुगर की समस्या है, तो ये तो सबसे आम समस्या हो गई है। तो बस इतनी ही सलाह देंगे, त्यौहार एंजॉय करना है तो आप एक संतुलित मात्रा में, सही मात्रा और प्रपोर्शन में सेवन करें, क्योंकि मिठाई शुगर को बढ़ाएगी ही। तो सबसे पहले मीठा ना शुरू करें। आप अपना जो नॉर्मल भोजन है वो लें और जैसे हम डेजर्ट बोलते हैं मिठाई में, अगर आधी गुजिया खाएंगे तो उस त्यौहार तो मन ही जाएगा, या आधा रसगुल्ला या गुलाब जामुन लेंगे तो उसी तरीके से लें। और अपना जो डाइट आप अपने इस पे हैं कि एक थाली, प्लेट थाली का हम लोग कंसेप्ट बताते हैं, आधा सब्जी सलाद होना चाहिए, प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा होनी चाहिए, कार्बोहाइड्रेट कम होना चाहिए, उसे मत छोड़ें और दवा का ज़रूर लें।
बिल्कुल, डॉक्टर आशुतोष जी भी हैं, इनसे जान लेते हैं। डॉक्टर साहब, किस तरीके की प्रॉब्लम आ सकती है होली पर लोगों को?
होली में सामान्यतः क्या मौसम परिवर्तनशील होता है, तो जब मौसम बदलाव होता है, जो भी सांस की बीमारी से अस्थमा है या सीओपीडी है, तो इसमें परेशानी थोड़ी सी बढ़ सकती है। तो जो रेगुलर दवाइयाँ चल रही हैं, जो रेगुलर इन्हेलर चल रहे हैं, उनको रेगुलर लेते रहें, उसको ब्रेक ना करें। या कोई भी लक्षण आपके बढ़ रहे हैं, सांस की परेशानी कोई बढ़ रही है, खांसी में बलगम बढ़ रहा है, तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। परेशानी तीव्रता बढ़ने से पहले ही अगर आप दिखा लेंगे अपने डॉक्टर को तो तीव्रता को जल्दी कंट्रोल कर लेंगे।
अच्छा, रंगों की वजह से भी दिक्कत आती है क्या? और रंगों की वजह से अगर दिक्कत आती है तो किस तरीके का एहतियात बरतना चाहिए?
रंगों से कई बार किसी को एलर्जी होती है, जैसे शरीर में दाने आते हैं, कई बार रंगों से ट्रिगर फैक्टर बढ़ जाते हैं, कई बार अस्थमा के सिम्टम बढ़ जाते हैं। तो आपको लगता है आपको ट्रिगर इस मौसम से परिवर्तन से दिक्कत हो रही है, रंग लगाने से दिक्कत है, पुरानी हिस्ट्री, तो आप दूर रहें। या ऐसे रंग जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि हर्बल रंग लगाएं, थोड़ा ही लगाएं, ज़्यादा नहीं लगाएं।
तो एयरवे के आसपास और दूर रखें, चेहरे पे रंग ना लगाएं, दूर लगाएं, ताकि सांस के थ्रू उसका एक्सपोजर कम हो, उससे होने वाली समस्याएं थोड़ी सी उससे कम हो जाएंगी।
अच्छा, जो एलर्जी की प्रॉब्लम्स आती हैं उनसे कैसे बचा जा सकता है होली के मौके पर?
उसके लिए एंटी एलर्जिक आती हैं दवाइयाँ, आप शुरू कर सकते हैं। लगता है आपको हर साल दिक्कत हो रही है इस मौसम में, आप वो दवाइयाँ फिर पहले से शुरू कर सकते हैं, कुछ दिन पहले से, और कुछ दिन बाद तक उसको कंटिन्यू कर लें।
लेकिन एक्सपर्ट से एडवाइस के बाद ही जो है वो।
उससे क्या होगा, एक्सपर्ट से सलाह लेनी, कोई कोई भी मेडिसिन लेनी, कोई मेडिसिन पैरासीटामॉल छोड़ के कोई मेडिसिन अगर आप ले रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लेनी चाहिए।
डॉक्टर साहब, आखिरी सवाल आपसे करना चाहेंगे कि न्यूरो को लेकर किस तरीके की न्यूरो संबंधित प्रॉब्लम होली के मौके पर लोगों को आ सकती है और उसमें किस तरीके से लोगों को एहतियात बरतना है?
होली पे ख़ास तौर पे मौसम परिवर्तन या एनाफिलेक्सिस से संबंधित न्यूरोजेनिक बीमारियां हो सकती। ख़ास तौर पे खाने पीने से सर दर्द हो सकता है या अनिद्रा से या नशे से सर दर्द हो सकता है। तो अगर सर दर्द किसी को होता है तो पैरासिटामोल टैबलेट खा लो और थोड़ी रेस्ट करें, जिससे मुझे लगता है आराम मिले। ना आराम मिले तो आप डॉक्टर से मिलें।
तो बिल्कुल जो मेडिकल एक्सपर्ट्स हैं उनका साफ तौर पर कहना है कि होली पर आप त्यौहार मनाइए, गुजिया पापड़ जमकर खा जमकर मत खाइए, लिमिट में खाइए ताकि आप जो है त्यौहार का आनंद भी ले सकें और आपकी सेहत को कोई नुकसान भी ना हो।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।